नमस्कार दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जब भी आप शुभ कार्य के लिए जा रहे हो और आपको पीछे से कोई आवाज़ दे दे या फिर छींक दे तो उसकी वजह से आपका पूरा दिन बिगड़ जाता है, चाहे उसका अपोजिट हो या ना हो, यानी कि आपको कोई फर्क पड़े या नहीं पड़े, क्योंकि अक्सर लोग देखते हैं कि उन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि यदि कोई छींक भी दे या फिर आवाज़ दे दे तो वह बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं। यदि आपके साथ भी ऐसा ही कुछ होता रहता है तो उसके लिए कुछ आसान से उपाय लेकर आई हूँ। उन उपायों को कर लीजिए तो आपका जो भी कार्य के लिए जा रहे हैं वह आसानी से बन जाएगा। अगर आप किसी शुभ कार्य के लिए जा रहे हैं और शुभ कार्य करने के लिए आप अपने घर से निकलते हैं तो उस समय अपने इष्ट देव का ध्यान करके निकलें। जो भी आपके इष्ट देव हैं वह आपकी राशि के अनुसार पता चलता है। यदि आपकी राशि के अनुसार आपके इष्ट देव आपको पता है तो उनकी आराधना करके ही अपने शुभ कार्य पर निकलें। और शुभ कार्य पर निकलते समय यदि कोई छींक दे या फिर आपको कोई आवाज़ दे दे तो उसे इग्नोर कर कर बिना पीछे मुड़कर ही चले जाइए। और ऐसा कर कर आप जहाँ भी बीच में रास्ते में मंदिर पड़े उस मंदिर में आप हाथ जोड़ें, प्रणाम करें, सर झुकाएं और फिर अपने काम के लिए चले जाएं, ताकि आपका जो भी कार्य है वह सफल हो जाए, आपको कोई परेशानी ना हो। और यदि आप अपने घर में या फिर अपने घर से बाहर निकलते समय कुछ खाने की चीज़ें अपने पास रखते हैं तो उसमें बिस्किट भी शामिल कर लीजिए। यदि आपको कोई पीछे से आवाज़ दे देता है या फिर छींक देता है तो उसके लिए आपके बिस्किट बहुत काम आने वाले हैं, क्योंकि जब भी आपके साथ ऐसा कोई हादसा होता है तो उसके लिए आप बिस्किट किसी कुत्ते को या फिर जानवर को या फिर किसी भिखारी को दान कर दीजिए। ऐसा करने से जो भी आपके बिगड़े हुए काम है वह भी संभल जाएंगे और काम भी आपका आसानी से हो जाएगा। और यदि आपको कोई भी आवाज़ देता है तो उसे इग्नोर करना नहीं पा रहे हैं, यदि कि आपका कोई जानता है और आपको अच्छे से जानता है और आपकी ज़रूरत की चीज़ ही बता रहा है तो उसे इग्नोर ना करें। उसे सिंपल से आप ये कह सकते हैं कि आप पीछे से आगे आ जाइए और मुझे ये चीज़ दे जाइए, क्योंकि मैं पीछे मुड़ नहीं सकता। और वैसे भी अपने घर से ऐसी चीज़ों को पहले ही प्रबंधक करके चलिए जो चीज़ें आपकी ज़रूरत की हैं, चाहे वह मोबाइल हो, रुमाल हो या फिर पेन हो। अगर आपकी घड़ी भी घर पर रह जाती है तो छोड़ दीजिए, क्योंकि अक्सर आप जब घर से बाहर निकलते हैं तो आपका मूड अच्छा और फ्रेश होता है, लेकिन अगर आप कुछ भूल जाते हैं तो आपका वही फ्रेश मूड ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से आप जिस काम पर फोकस कर रहे हैं वह काम आपका नहीं हो पाता है। तो ये आपके आसान से तरीके हैं जिनसे आप इन चीज़ों से पीछा छुड़ा सकते हैं। मेरी इस Video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।